नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics, BHYANAK CHEHRA। BHYANAK CHEHRA, लेखक SATISH KUMAR, चित्रांकन STUDIO RAJSHREE। रात के 12 बजे थे और रामगढ़ गांव पूरा अंधेरे में डूबा हुआ था। उस भयानक अंधेरे में गांव से बाहर एक खंडर में एक साया प्रकट हुआ। उसके मुंह से तेज आवाजें निकल रही थी। वह साया तेजी से गांव की ओर बढ़ने लगा। Who who हा हा। साये के गांव में पहुंचते ही, ओह, आज फिर हवेली में किसी का खून होने वाला है। हे भगवान, ठाकुर की रक्षा करना। साया चलता हुआ गांव के बीचों बीच बनी ठाकुर राम लखन की हवेली के सामने जाकर रुका। फिर वह तेजी से हवेली के अंदर घुस गया। साये के चलने की आवाज से सुनसान हवेली की भयानकता और बढ़ गई। थपक थपक थपक। एक कमरे की खिड़की के सामने पहुंचकर अचानक वह साया रुका। फिर सोने वाले को पता भी नहीं चला कि कब उसकी मौत उसके कमरे में घुस चुकी है। कमरे के भीतर प्रविष्ट हो साया पलंग पर सोए व्यक्ति की ओर बढ़ा और हा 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 हू। साये के मुंह से निकलती उन भयानक आवाजों को सुनकर सोए व्यक्ति की नींद टूट गई। अगले पल, आई बचाओ। फिर इससे पहले कि साया कुछ और कर पाता, उसके शिकार की गर्दन स्वतः एक और लटक गई। ही ही ही, यह साला भी डर से मर गया। अगले पल वह साया पुनः अपने मुंह से भयानक आवाजें निकालते हुए वापस लौट पड़ा। Who who हा हा। अगले दिन सुबह, उफ, ठाकुर राम लखन की यह निशानी भी खत्म हो गई। लगता है कलवा की आत्मा ठाकुर साहब का वंश समाप्त करके ही शांत होगी। अब वंश में बचा ही कौन है? एक पोता ही तो रह गया है जिसे उन्होंने बचपन में ही पढ़ने के लिए लंदन भेज दिया था। काका, कल तुम ठाकुर साहब के पोते को तार भेज दो, यहाँ आकर वह यह हवेली और जायदाद बेच जाएगा। ठीक है। इस हादसे के ठीक 4 दिन बाद अरुण ठाकुर, उसी राम लखन का पोता, विदेश से वापस लौटकर एसपी से मिला। हमें बहुत दुख है बेटे कि पिछले दिनों तुम्हारे एकमात्र चाचा ठाकुर रणविजय भी मारे गए। उनकी मौत भी वैसे ही हुई है जैसे तुम्हारे माता-पिता की हुई थी। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी यही कहती है। सबकी मौत का कारण हृदय गति का रुक जाना है। इसके अतिरिक्त अब तक जो छानबीन पुलिस ने की है उस पर हमें विश्वास नहीं हो पा रहा है। क्या मतलब? गांव में फैली बातों के अनुरूप ही हमारी छानबीन भी यही कहती है कि इन मौतों के पीछे किसी प्रेत आत्मा का हाथ है। ओ नो बेटे, तुम्हें विश्वास नहीं आया ना? आप विश्वास की बात कर रहे हैं, जबकि मुझे यह जानकर आश्चर्य हो रहा है कि आप जैसे जिम्मेदार ऑफिसर भी आज के वैज्ञानिक युग में भूत प्रेतों पर विश्वास करते हैं। लेकिन बेटे, हमारी छानबीन और घटनास्थल से मिले प्रमाण यही कहते हैं कि आप मुझे उन प्रमाण और अपनी छानबीन के बारे में बताएंगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं। एसपी साहब ने अलमारी से एक फाइल निकाली। लो देखो बेटे, तुम्हारे खानदान की तीनों लाशों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स एक जैसी ही है। इसके अतिरिक्त तुम्हारे माता पिता व चाचा की मौत जिस जिस कमरे में हुई है वहाँ किसी प्रकार का कोई निशान नहीं पाया गया, सिर्फ पैरों के निशानों के। कमाल है, आपके सामने अपराधी के पैरों के निशान मौजूद हैं और तब भी आप कहते हैं कि वे सभी किसी प्रेत आत्मा का शिकार हुए हैं। कुछ कहने से पहले अगर तुम उन निशानों को देख लो तो बेहतर होगा। दिखाइए। आप मुझे यह उल्टे पैरों के निशान क्यों दिखा रहे हैं? इनको सीधा करके दिखाइए। बेटे, फोटो तो तुम सीधी ही देख रहे हो। हाँ, यह पंजा जरूर उल्टा है। क्या मतलब? मतलब यह है कि यह किसी आदमी के पैरों के निशान नहीं बल्कि किसी भूत के पैरों के निशान है, क्योंकि भूतों के पंजे उल्टे होते हैं, यानी एड़ी आगे और पंजे पीछे। और अभी हम तुम्हें यह विश्वास भी दिला देंगे कि यह किसी आदमी के नहीं बल्कि भूत प्रेत के पैरों के ही निशान हैं। वह कैसे? ठहरो, अभी समझाता हूँ। जूते उतारने के बाद एसपी देव ने मेज पर रखी लाल स्याही की दवात से स्याही फर्श पर गिरा दी और स्याही पर अपना पैर रगड़ने लगे। अब देखो बेटे, कोई इंसान जब नंगे पैर चलेगा तो उसके निशान ऐसे होंगे। ऐसे तो होंगे ही, इसमें खास बात क्या है? है, गौर से देखो, इन निशानों और फोटो के निशानों में अंतर है। यह देखो, इस फोटो में पंजे के जो निशान है वह एड़ी के निशान की बनिस्बत अधिक साफ है, जबकि मेरे द्वारा बनाए गए निशानों में एड़ी का निशान अधिक स्पष्ट है और पंजे का कम। इसका मतलब है कि इस फोटो में जिसके भी पाँव के निशान हैं उसका पंजा पहले उठता है और एड़ी बाद में, और इस तरह के निशान भूतों के पैरों से ही बन सकते हैं। ओह, और अरुण बेटे, अब यह फोटो और देखो, फिर तुम्हें यकीन हो जाएगा कि तुम्हारे खानदान के हर व्यक्ति की मौत का जिम्मेदार कौन है। उफ, बड़ी डरावनी है। किसकी फोटो है यह? उसी प्रेत की जो तुम्हारे खानदान से प्रतिशोध ले रहा है। अंकल, कोई प्रेत हमारे खानदान से प्रतिशोध क्यों ले रहा है? यह तो मैं बाद में पूछूंगा। पहले आप यह बताइए कि आपने किसी प्रेत की फोटो कैसे खींच ली? हमने यह फोटो इतनी से इतनी बड़ी की है, लेकिन आपके पास इतनी सी भी कहाँ से आई? तुम्हारे चाचा की आंखों में थी। आंखों में प्रेत की फोटो? हाँ बेटे, जब आदमी किसी भयानक चीज को अपने सामने देखता है और मर जाता है तो हैरत और भय से उसकी आंखें कई बार उसी चीज पर टिकी रह जाती हैं और मरने से पहले शायद ऐसा ही कुछ तुम्हारे चाचा के साथ भी हुआ था। अब यह शायद ईश्वर की ही लीला है कि उनकी उन फटी हुई आंखों में हत्यारे की तस्वीर भी कैद हो गई। अगर तुम उनकी खुली आंखों को ध्यान से देखो तो वह अक्स तुम्हें स्पष्ट दिखाई देगा।
सचमुच आंखों में फोटो बनी है। मेरे ख्याल से अब तुम्हें विश्वास हो गया होगा कि तुम्हारे खानदान पर किसी प्रेत का ही प्रकोप है। क्या आप जानते हैं कि हमारे खानदान पर यह प्रकोप क्यों और किसका है? सच्चाई तो न जाने क्या है, मगर गांव वाले कहते हैं कि तुम्हारे दादा एक बहुत बड़े जमींदार हुआ करते थे। वे किसी छोटे मोटे राजा से कम नहीं थे। उन्होंने गांव से बाहर एक हवेली बनवाई थी जो अब खंडरों में परिवर्तित हो चुकी है। वही हवेली इस सारी मुसीबत की जड़ बनी है। यह सच है कि हमारे पुरखे जमींदार थे और आज भी हमारे पास असीम जमीन जायदाद है, परंतु वह हवेली किस तरह से मुसीबत बनी? गांव वाले कहते हैं कि जिस कारीगर से वह हवेली बनवाई गई थी उससे किसी बात पर नाराज होकर तुम्हारे दादा ने उसे परिवार सहित जिंदा जलवा दिया था। ओह, उसी कारीगर की आत्मा अब प्रतिशोध दे रही है। ओके एसपी अंकल, अब मैं गांव जाने से पहले एक रिवॉल्वर का लाइसेंस प्राप्त करना चाहता हूँ। वो क्यों बेटे? अपनी आत्मरक्षा हेतु अंकल। बेटे, मैंने सुना है कि प्रेतों पर रिवॉल्वर की गोली का कोई प्रभाव नहीं होता। मुझे इन प्रेत लीलाओं पर विश्वास नहीं। यह मुझे हमारे किसी पुराने दुश्मन की साजिश लग रही है। बेटे, लाइसेंस तो मैं तुम्हें दिलवा दूंगा, परंतु हवेली में अगर तुम्हें डर महसूस हो तो वापस आ जाना। अंकल, डर की कोई बात नहीं। मैंने कहा ना, मुझे प्रेत आत्मा पर विश्वास नहीं है। यह सब मुझे किसी की साजिश मालूम होती है। ठीक है बेटे, लो यह एप्लीकेशन साइन कर दो। Thank you uncle. SP साहब ने जल्दी ही अरुण का लाइसेंस बनवा दिया। लो बेटे, यह रहा तुम्हारा लाइसेंस। अगर तुम्हें वहाँ कोई नई जानकारी मिले तो हमें अवश्य बताना, और अगर हमारी किसी मदद की ज़रूरत पड़े तो फ़ौरन चले आना। भगवान तुम्हें सकुशल रखे। ओके अंकल, आपकी मदद व जानकारी के लिए धन्यवाद। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। अरुण लाइसेंस लेकर एक आर्म्स एंड एम्यूनेशन की दुकान पर पहुंचा। यह लीजिए लाइसेंस, मुझे एक रिवॉल्वर व कुछ कारतूस चाहिए। ठीक है, आप कुछ देर इंतज़ार कीजिए, जल्दी ही आपको दोनों चीज़ें मिल जाएंगी। रिवॉल्वर व कारतूस प्राप्त करके अरुण एक तांगे में अपने गांव की ओर चल दिया। इस समय शाम के पाँच बजे थे। बाबा, क्या आप किशनगढ़ रोज जाते रहते हैं? हम्म, हाँ, रोज ही जाता हूँ, क्योंकि मैं रहता ही किशनगढ़ हूँ। कहने के साथ ही तांगे वाले ने घोड़े की पीठ पर हंटर फटकारा। तब तो आप ठाकुर रणविजय को भी जानते होंगे। हट, वही ठाकुर रणविजय जो अभी कुछ दिन पहले कलवा की आत्मा का शिकार हुए थे। हाँ हाँ वही, मगर यह कलवा का क्या चक्कर है? कौन है यह? हा हा हा, है नहीं, था, बहुत बड़ा कारीगर था। वह हवेली बनाई थी उसने ठाकुर की। मगर मगर क्या? कहते हैं उसके बनते ही ठाकुर ने कलवा को कुनबे सहित जिंदा जलवा दिया था। क्या कलवा के परिवार में कोई जिंदा नहीं बचा था?
हमने तो यही सुना है बाबू। दादा ठाकुर द्वारा कलवा को कुनबे सहित जिंदा जलवाने का क्या कारण हो सकता है? कुछ पल की खामोशी के बाद, तुम गांव में किसके यहाँ जाओगे? चलते रहो बाबा, गांव पहुंचने पर बता दूंगा। वर्षों बाद अरुण जैसे ही अपने पुरखों की हवेली के सामने पहुंचा। आ गई अपनी हवेली, यहीं रोक दो। अरुण की बात सुनकर बूढ़े को आश्चर्य का एक तेज झटका लगा। अगले पल वह चौंक कर बोला, बाबू साहब, आप कहीं छोटे ठाकुर तो नहीं? हाँ बाबा, मैं ही छोटा ठाकुर हूँ। बाबू साहब, आपने अच्छा किया जो चले आए, मगर रात होने से पहले ही वापस चले जाना और हो सके तो अपनी सारी जमीन जायदाद बेचकर शहर में ही अपनी जिंदगी बिता लेना। यहाँ पर तुम जिंदा नहीं बचोगे। मैं मौत से डरकर अपने दादा परदादा की जमीन से नाता नहीं तोड़ूंगा बाबा, मैं यहाँ रहने आया हूँ। क्या कहते हो छोटे ठाकुर? मैं सही कह रहा हूँ बाबा। छोटे ठाकुर, मैं तो कदापि यह सलाह नहीं दूंगा, बाकी आपकी इच्छा है। तभी, नमस्ते छोटे ठाकुर। कौन? म, मैं हवेली का एकमात्र नौकर हूँ छोटे ठाकुर। लाइए सामान मुझे दे दीजिए। काका, आप हवेली में अकेले ही रहते हैं? हाँ छोटे ठाकुर, बहुत साल से मैं अकेला ही इस हवेली में हूँ। पहले तो और भी नौकर थे, मगर भय के कारण सब भाग गए। मैं आपके विलायत जाने के साल भर बाद ही यहाँ आ गया था। कुछ देर बाद एक कमरे में, काका, तुम्हें इस हवेली में डर नहीं लगता? लगता है छोटे ठाकुर, मैं तो बस आपके ही इंतजार में रुका था। क्या मतलब? म- मेरा मतलब है अब मैं हवेली आपको सौंप कर आराम से जा सकूंगा। इस हवेली में कई सालों से रहस्य में मौतें होती चली आ रही हैं। हालांकि हमारे खानदान के लोगों के सिवा और किसी की मौत नहीं हुई, फिर भी सब पुराने नौकर भाग गए, सिर्फ इसे छोड़कर। आखिर यह क्यों नहीं भागा? जरूर कोई खास बात है, मुझे इस पर नजर रखनी होगी। यही आखिर यहाँ क्यों टिका हुआ है? उसी सोच में डूबा देख रामदीन बोला, किस सोच में डूब गए छोटे ठाकुर? चलकर हाथ मुंह धो लीजिए, मैं आपके लिए खाना तैयार करता हूँ। बूढ़े रामदीन का स्वर सुनकर अरुण की सोचें टूट गई और वह हड़बड़ाता हुआ बोला, ठीक है, तुम चलो, मैं अभी फ्रेश होकर आता हूँ। अरुण को खाना खिलाने के कुछ देर बाद बूढ़े रामदीन ने हवेली का मुख्य द्वार बंद कर दिया। तब तक अरुण बूढ़े रामदीन द्वारा साफ किए गए एक बेडरूम में आकर अपने बेड पर बैठा वहां होने वाली रहस्यमय मौतों के बारे में सोच रहा था। तभी छोटे ठाकुर सोने से पहले अपने कमरे के सभी खिड़की दरवाजे बंद कर लें, कहकर बूढ़ा रामदीन कमरे से बाहर निकल गया। अरुण बिस्तर पर लेटकर सोने का प्रयास करने लगा, लेकिन इससे पहले वह कमरे की खिड़की व दरवाजे बंद करना नहीं भूला था।
काफी देर तक भी जब अरुण की आंख नहीं लगी तो वह उठकर कमरे में टहलने लगा। अभी उसे टहलते कुछ ही क्षण बीते होंगे कि उसकी नजर खिड़की से बाहर हवेली के बुर्ज पर पड़ी। अरे, यह रामदीन इतनी रात को बुर्ज की ओर क्यों जा रहा है? तभी बूढ़े नौकर ने बुर्ज पर जाकर किसी को इशारा देने के अंदाज में लालटेन हिलाई। ओह, इसने तो किसी को कोई इशारा किया है, यानी मेरा शक सही निकला। यह बूढ़ा जरूर यहाँ कोई खिचड़ी पका रहा है। कुछ देर बाद बूढ़ा नौकर बुर्ज से वापस लौट पड़ा। इसने किसे और क्या इशारा किया होगा? अतः उसने निश्चय किया, कम से कम मुझे आज रात नहीं सोना चाहिए। अतः अरुण एक पत्रिका उठाकर पढ़ने लगा। रात के दो बजे उसे किसी के चलने की आवाज आई। यह किसके चलने की आवाज आ रही है? कौन हो सकता है? कहीं यह वही तो नहीं जिसकी मुझे तलाश है? जैसे ही अरुण टॉर्च व रिवॉल्वर निकालकर घूमा, खिड़की के शीशे पर एक साया उभरा। ओह, तो मेरा शक सही निकला। आज मैं इसे मारकर अपने पूर्वजों की हत्या का बदला जरूर लूंगा। लेकिन अब तक अरुण खिड़की तक पहुंचा, साया खिड़की से गायब हो चुका था। अभी वह ज्यादा दूर नहीं गया होगा और फिर हवेली में भागकर छिपेगा कहाँ? अरुण कमरे से बाहर निकल आया, परंतु उसे वहां कोई नजर नहीं आया। कमाल है, गैलरी दूर तक सुनसान पड़ी है। आगे जाकर देखता हूँ आखिर वह गायब कहाँ हो गया। अरुण अभी कुछ ही कदम आगे बढ़ा था कि पीछे से आहट उभरी और जब तक अरुण पीछे घूमता, साया दीवार में समा गया। उफ, यह मैंने क्या देखा? ओह, तो क्या सचमुच हवेली पर किसी प्रेत की छाया है? लेकिन अरुण ने हिम्मत नहीं हारी और उस दीवार के निकट जा पहुंचा। कमाल है, इसी दीवार के पीछे मैंने उसे गायब होते देखा था, जबकि यहाँ तो कहीं छिपने की जगह नहीं है। तभी आई, ओह, मेरे कमरे में चीख! अरुण तुरंत अपने कमरे की ओर दौड़ पड़ा। कमरे के सामने पहुंचकर अरुण को ताज्जुब हुआ, क्योंकि जो दरवाजा वह खोलकर बाहर निकला था वह अंदर से बंद था। उफ, अंदर से बंद है, यानी कोई अंदर है। अरुण ने काफी जोर लगाने के बाद भी जब दरवाजा न खुला तो वह खिड़की की ओर भागा। कमाल है, अंदर कोई भी नहीं है। अरुण ने एक बार फिर दरवाजे पर जोर आजमाया तो इस बार दरवाजा खुल गया। कमाल है, ओह, यह चिटकनी तो उखड़ गई, अब दरवाजा भी बंद नहीं कर सकता। अब मुझे और भी सावधान रहना होगा। यह सब क्या चक्कर है, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आया। अरुण ने पसीना पोंछने के लिए जैसे ही चादर खींची, अरे बचाओ! अगले ही पल अरुण फर्श पर गिरा, आह, और बेहोश हो गया। अगले ही पल who हा हा, सुबह अरुण की आंख बूढ़े नौकर के जोर से हिलाने से खुली। छोटे ठाकुर, चाय। ओह! तभी अरुण को रात की घटना याद हो आई और वह बड़बड़ा उठा। म, मैं मैं यहाँ पलंग पर? मुझे पलंग पर किसने लिटाया? यह आप क्या कह रहे हैं छोटे ठाकुर? क्या आप नीचे सो गए थे जो कोई और आपको पलंग पर लेटाता? काका काका, मैं रात को पलंग पर, उफ, मेरा सिर सिर को क्या हुआ छोटे ठाकुर? काका, क्या तुम रात को हवेली में नहीं थे? छोटे ठाकुर, आप भी क्या बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? मैं भला हवेली छोड़कर कहाँ जाता? काका, तुम रात को हवेली में ही थे तो क्या तुम्हें कोई आवाज, कोई चीख, किसी के चलने की आवाज कुछ सुनाई नहीं दिया? ओह, तो यह बात है, अब समझा। क्या समझे काका? यही छोटे मालिक कि आज की रात उस प्रेत ने चेतावनी दे दी है कि वह जल्दी ही आपको मारने वाला है। मेरी मानिए तो आज ही यह हवेली छोड़ दीजिए। चेतावनी? हाँ, चेतावनी। मैं बताता हूँ कि आपने रात में क्या देखा होगा। पहले तो आपने उस बुर्ज पर मुझ जैसे किसी बूढ़े को लालटेन से किसी को इशारा करते देखा होगा, और तुम जैसे को या तुम्हें? ओह, यानी रात को वह बुर्ज पर तुम्हें मेरे रूप में दिखाई दिया था। खैर, यह कोई नई बात नहीं है, भूत है ना, अतः वह किसी का भी रूप धर लेता है। आपकी माताजी को वह आपके पिता के रूप में और आपके चाचा को मेरे ही रूप में दिखाई दिया था। क्या? चौंके मत छोटे ठाकुर, यह भूतों के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। मैं आगे बताता हूँ आपके साथ रात को और क्या-क्या हुआ होगा। उसके बाद आपको किसी के चलने की अजीब सी आवाज़ सुनाई दी होगी। हाँ, और फिर आपको एक साया हवेली में घूमता नजर आया होगा। बिल्कुल, आपने उसे पकड़ने की या तलाश करने की कोशिश की होगी, मगर बाद में वह आपको दिखाई नहीं दिया होगा, और अगर दिखाई दिया होगा तो आप उसे पकड़ न सके होंगे, क्योंकि वह अचानक ही गायब हो गया होगा। हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। उसे ना आपके दादा और पिता पकड़ सके और न ही आप, क्योंकि भूत प्रेतों को कोई नहीं पकड़ सकता। उसके बाद यदि आप अपने कमरे से बाहर निकले होंगे तो आपको अपने कमरे में चीख सुनाई दी होगी। हाँ, मैंने चीख सुनी थी। और आप मत बोलिए, मैं बताता हूँ। वापसी में आपको दरवाज़ा अंदर से बंद मिला होगा और उसे तोड़कर आप अंदर आए होंगे। हाँ काका, रात में वह चिटकनी मैंने तोड़ दी थी। पता नहीं किसने कमरा अंदर से, किसी और ने नहीं छोटे ठाकुर, उसी प्रेत ने अंदर से चिटकनी बंद की थी जिसने आपके बिस्तर पर खून से रंगी खोपड़ी रखी थी। हाँ हाँ, मेरे पलंग पर यहाँ रात को एक खून से सनी खोपड़ी यहीं तो रखी थी, मैंने अपनी आंखों से देखा था। उसके बाद अचानक आपको या तो जोरों की नींद आ गई होगी या आप बेहोश हो गए होंगे। हाँ काका, खोपड़ी देखकर मैं फर्श पर गिरकर बेहोश हो गया था। तभी तो मैं हैरान हूँ कि मैं बिस्तर पर कैसे।
और बिस्तर से खोपड़ी गायब देखकर हैरान नहीं है? वह कुंडी जो रात को टूट गई थी उसे भी देख लीजिए। कमाल है, यह तो बिल्कुल ठीक है, जैसे टूटी ही ना हो। हाँ, सुबह तक यह हर बार अपने आप ठीक हो जाती है। म, मगर यह सब आपको कैसे मालूम है? छोटे ठाकुर, यह प्रेत आत्मा मेरे सामने आपके दादा, पिता, माता और चाचा का खून कर चुकी है। उनका खून होने से पहली रात को सबके साथ यही हुआ था जो आपके साथ हुआ है। यानी यदि आज मैं यहाँ ठहरा तो मेरा भी खून हो जाएगा। हाँ, यदि आज भी आपने यहाँ रहने का दुस्साहस किया तो। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, कई काम निपटाने हैं। उफ, अब मुझे क्या करना चाहिए? तभी अरुण का ख्याल तकिए की ओर गया और जैसे ही उसने तकिया उठाकर देखा, कमाल है, यह दोनों चीजें भी सही सलामत हैं। अब मुझे यह गांव छोड़ ही देना चाहिए। सचमुच इस हवेली पर किसी प्रेत की छाया है। रामदीन काका को किसी जमींदार को बुलाने भेज दूं। दोपहर तक सारी जमीन जायदाद उसे बेचने की बात कर लूंगा, जो भी मिले ठीक रहेगा। जैसे ही अरुण रामदीन काका के कमरे के दरवाजे के पास पहुंचा, ओह, यह तो शायद कुछ पढ़कर रो रहा है। लगता है पत्र में काका का कोई दुख छिपा है। अभी इससे बात करना उचित नहीं होगा। अतः अरुण पुनः अपने कमरे की ओर चल दिया। कुछ देर बाद बूढ़ा नौकर स्वयं ही अरुण के कमरे में पहुंचा। काका, मैं सोचता हूँ यह हवेली बेच दूं। आखिर इसमें रहकर जान गंवाने से क्या फायदा। फिर मैं तो वैसे भी बचपन से विदेश में रहा हूँ, गांव में रहने की मुझे आदत भी नहीं है। छोटे ठाकुर, यह काम तो आपके दादाजी की मौत के बाद आपके पिताजी को ही कर देना चाहिए था, मगर वे जिद पर अड़े रहे और अपने प्राणों के साथ साथ अन्य के भी प्राण गंवा दिए। लेकिन काका, एक परेशानी है, इस प्रेतग्रस्त हवेली को खरीदेगा कौन? इसकी आप चिंता न कीजिए छोटे ठाकुर, यह बिक जाएगी। मगर मगर क्या काका? इस हवेली की कहानी गांव का बच्चा बच्चा जानता है, इसलिए इसके दाम अच्छे नहीं मिलेंगे। अरे काका, अगर यह नहीं बिकी तो भी मुझे इसे यूं ही छोड़कर जाना होगा, अतः इसका मुझे जो भी मिल जाए वही ठीक है। तब तो यह हवेली मैं जरूर बिकवा दूंगा। आज ही गांव के किसी जमींदार से बात करता हूँ। ठीक है काका, तुम जमींदार से बात कर लो, मैं आज ही यह गांव छोड़ देना चाहता हूँ। आज की रात मैं इस हवेली में नहीं बिताना चाहता। बूढ़ा नौकर उसी समय जमींदार के पास चला गया। बूढ़े के जाते ही अरुण को एक बिल्ली दिखाई दी। अरे श, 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 चल भाग। श। बिल्ली कमरे से निकलकर भागी तो न जाने क्या सोचकर अरुण भी उसके पीछे दौड़ पड़ा। म्याऊं म्याऊं। अरे यह तो काका के कमरे में जा रही है, कहीं यह वहां कोई नुकसान न कर दे। अरे श, भाग यहाँ से, चल। म्याऊं। तभी एक और बिल्ली न जाने कहाँ से निकलकर वहां पहुंच गई।
दोनों बिल्लियां आपस में लड़ने लगी। ओह, चल भाग, छी, म्याऊं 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 म्याऊं। और दोनों बिल्लियों को भगाने के चक्कर में अरुण एक संदूक से जबरदस्त ठोकर खा गया। म्याऊं, उफ, खड़ाक। जैसे ही अरुण कराहता हुआ उठा, उसकी दृष्टि खुले संदूक में ऊपर ही रखे एक कागज पर पड़ी। यह क्या? अरे, यह तो वही पत्र है। अरुण वह कागज निकालकर पढ़ने लगा, जो कि एक पत्र था। हम्म, तो यह बात है। कैसा था वह पत्र जिसे अरुण पढ़ रहा था और जिसे पढ़ते हुए अरुण ने बूढ़े नौकर को रोते हुए देखा था? क्या वास्तव में हवेली पर किसी भूत प्रेत का साया था या फिर वहां कोई भयानक षड्यंत्र चल रहा था? हवेली के वासियों की हत्याएं कौन कर रहा था? क्या अरुण हवेली बेचकर शहर चला गया? क्या अरुण हत्याओं के साथ साथ भूत प्रेत का रहस्य जान सका? यह सब हम जानेंगे अपने अगले वीडियो तड़प उठी मौत में। तब तक के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।